आज मैं लेकर आई हूँ व्रत में खाने के लिए आलू की बर्फ़ी की रेसिपी। ये बनाना बहुत ही आसान है और झटपट आप पाँच मिनट में इसे बना के खा सकते हैं। और जो लोग व्रत रखते हैं खास करके उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है ये। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Kiran और Kiran की रसोई में आपका स्वागत है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें और पूरी वीडियो देखें, पसंद आए तो एक सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए इसे बनाते हैं और ये बहुत ही इजीली आप बना सकते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए आलू। तो यहाँ पे हमने छः से सात आलू ले लिया है। आलू हमने मीडियम साइज़ लिया है। आपके घर में जो भी अवेलेबल है आलू उसको लीजिए और अच्छी तरह धो के हमने साफ़ कर लिया है। और इस तरह से हमने ले लिया है कद्दूकस और जो बारीक साइड होता है उस तरफ़ से हम इसे अच्छी तरह इसे घीस लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने आलू को सारा घीस लिया है। तो यहाँ पे ले लिया एक बाउल में पानी और इसमें डाल देते हैं। इसे दो से तीन बार हम धो लेते हैं और जितना भी आलू का स्टार्च है वो अच्छी तरह निकल जाए तब तक हमें धोनी है। तो चलिए इसे धो लेते हैं। तो इसे मल मल के धो लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने धो लिया है अच्छी तरह और देखिए बिल्कुल वाइट दिख रहा है आलू। तो इस तरह से हाथों से अच्छे से निचोड़ लेंगे हम। निचोड़ के हम निकाल लेंगे और सारे आलू हम इसी तरह निचोड़ेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने सारा निचोड़ लिया है। तो चलते हैं गैस के तरफ़। गैस पे हमने रख लिया एक कढ़ाई और गैस को ऑन कर दिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पर रखा है। तो इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे और घी को हमें गर्म होने देना है। तो अब हम डालेंगे इसमें कुछ ड्राई फ्रूट, बादाम और काजू डाल देंगे और दो तीन सेकंड इनको भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा काजू बादाम जो है वो भुन गया है, तो निकाल लेते हैं और उसी घी में हम आलू को डाल देते हैं और हल्का ब्राउन होने तक इसे खूब अच्छी तरह इसे भूनते हैं। आप चाहे तो आलू काट के भी ले सकते हैं, उबाल के भी घीस के ले सकते हैं। तो इस तरह से हम चलाते हुए अच्छे से इसे पका लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो आलू है वो कलर चेंज हो रहा है धीरे धीरे। तो अब हम इसमें डाल देते हैं चीनी। चीनी हमने लिया यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम, आप अपने हिसाब से लीजिए जितना आप मीठा खाना चाहते हैं उस हिसाब से। और इनको भी डाल देते हैं और अच्छी तरह इनको चलाते हुए इसे खूब भूनेंगे चीनी के साथ भी। और चीनी भी देखिए हमारी पिघल गई है, तो सूखने तक इसे अच्छी तरह भूनते हैं।
तो यहाँ पे देखिए हमारी चीनी जो है अच्छे से आलू में सोख लिया है और इसे भी दो तीन मिनट अच्छे से भून लेते हैं। तो अब हम डाल देंगे यहाँ पे 100 ग्राम नारियल बुरादा। आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसे और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह चला चला के इसे पकाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हम डालेंगे ड्राई फ्रूट जो हमने तला था उसको भी डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा आलू जो है वो रेडी हो गया है। तो चलते इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ले लिया हमने एक कंटेनर, तो उसमें हम डाल देते हैं और अच्छी तरह इनको फैला लेते हैं और चिकना कर लेते हैं इनको फैलाते हुए। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा और ड्राई फ्रूट डाल देते हैं और इसको भी दबा देते हैं। अब हम इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठंडा हो जाए और अच्छी तरह सेट हो जाएगा। तो आधे घंटे देखिए हो गया है, हमारा बिल्कुल सेट हो रखा है। तो इस तरह से चाकू लेंगे और काट लेंगे। तो हम यहाँ पे बर्फ़ी शेप में काटेंगे। तो इस तरह से आप बना के व्रत में खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो देखिए हमारी alooBarfi रेडी हो गई है बन के खाने के लिए। तो चलिए एंजॉय कीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो।